आउटपुट सबको मिल रहा है? ऑडियो आउटपुट? मोबाइल साइलेंट कर लीजिए प्लीज़। जैसा कि आप लोगों ने पेपर में पढ़ा भी था और जितना आप लोगों को पता है, कल गणेश जी ओशीवारा पुलिस स्टेशन गए थे और वहाँ जाके कंप्लेन लिखाई उन्होंने, और क्या कहना चाहते हैं तो उसके बारे में गणेश जी से ही पूछते हैं।
नमस्कार। अ, मैं यही कहूँगा कि ये जो कुछ हो रहा है ये बेसिकली बहुत देर से इसकी सब प्लानिंग चल रही थी, अ, लेकिन मैं चाहता हूँ मेरे से पहले जो मेरे एडवोकेट है रवि सूर्यवंशी जी, ये कुछ आपको इसके बारे में बताएँ कि इसके बारे में।
मैं आपको ज़रा इस मैटर का बैकग्राउंड देता हूँ। अ, ये जो डिस्प्यूट चल रहा है दिव्या कोटियन जी के साथ, ये डिस्प्यूट चल रहा है, उन्होंने जून 2019 में कोरियोग्राफर्स एसोसिएशन में I F T P C A में मेंबरशिप के लिए अप्लाई किया, उनको मेंबरशिप मिला। मेंबरशिप मिलने के बाद उन्होंने कमेटी मेंबर्स और, अ, एसोसिएशन के सीनियर मेंबर्स के बारे में उल्टा सीधा बाहर बोलना चालू किया। ये बात जब एसोसिएशन को पता चली तो नवंबर में, नवंबर 2019 में उनका मेंबरशिप टर्मिनेट कर दिया गया। अब जब मेंबरशिप टर्मिनेट हुआ उसके बाद उन्होंने लीगल नोटिस और खुद के लेटर्स भेजे इनको और उसका सीसी अंबोली पुलिस स्टेशन में किया। कम से कम 4 या 5 लेटर उनके साइड से आए और उतने ही रिप्लाई हमारे साइड से उनको गए। उनके एक भी लेटर में उन्होंने कभी भी ये चीज़ नहीं बोली कि गणेश जी ने कुछ पर्सनली या अभी जो उन्होंने ये नया स्टोरी पॉन वीडियो का निकाला है, एक बार भी नहीं बोला था नवंबर से लेके अब तक। तो उन्होंने इतना ही बोला था कि मेरे, मेरे पीछे सब लोग पड़े, मेरे करियर के पीछे पड़े, मुझे धमकियां दे रहे कि तुम्हारा करियर बर्बाद कर देंगे। ये सब एलिगेशन उन्होंने की थे जो झूठे थे इनके हिसाब से और सारे एसोसिएशन के मेंबर्स के हिसाब से। तो उन्होंने ये उनका मेंबरशिप जो टर्मिनेट किया था यूनानिमसली कमेटी ने डिसीजन लेके, उसके बाद इनका ये झगड़ा चालू हुआ। तो ये इसका बैकग्राउंड है। 26 जनवरी को और एक एपिसोड हुआ जब ये, अ, कोरियोग्राफर्स एसोसिएशन का, अ, एसजीएम चल रहा था। उस एसजीएम में उनको आने का, दिव्या जी को आने का कोई मतलब नहीं था because वो मेंबर नहीं थी। वो वहाँ प्रीमाइसेस में आई और जब गणेश जी निकले वहाँ से बाहर, को उनका एसजीएम ख़त्म करके, उनके पीछे पीछे कुछ ये, ये, अ, दिव्या जी का और प्रीति जी का और, और एक, अ, जयश्री जी का, इनका कुछ झगड़ा चालू हुआ। गणेश जी निकल गए थे। अब वो झगड़ा चालू हुआ तो प्रीति जी और जयश्री जी ने जाके पुलिस में, अंबोली पुलिस स्टेशन में एनसी दाखिल किया। उनके एनसी के बाद दिव्या जी ने भी उनके अगेंस्ट में एनसी किया और उस एनसी में उन्होंने गणेश जी का गलत नाम डाला। उन्होंने लिखा कि ये गणेश जी के कहने पे इन दो लड़कियों ने मेरे साथ झगड़ा किया। अब ये बात गलत है, ये हुआ। फिर 27 को वो विमेंस कमीशन में जाके उन्होंने वहाँ पे झूठा ये कहानी बताया कि मुझे कहीं 2009 में गणेश जी ने कोई पॉर्न वीडियो देखने के लिए बोला था। अब ये बात इतनी गलत है, किसी भी रेप्यूटेड पर्सन के आप कैरेक्टर पे जब एलिगेशंस करते हो तो आपको सोच समझ के करना चाहिए, क्योंकि ये केस तो देखिए इंडिया में कोई भी किसी के अगेंस्ट जो चाहे केस कर सकता है, उसको प्रूव करना या उसमें थोड़ा भी मेरिट दिखाना ये आगे की बात है। अब हम उसको कैसे डील कर रहे हैं ये आपको बताएंगे। अ, तो ये बात हुई। अब इससे आप समझ सकते हो कि जब नवंबर से जनवरी तक करस्पॉन्डेंस हुआ, आप एक बार नहीं बोलते, और 26 जनवरी को जब झगड़ा होता है तो 27 को आप ये नया स्टोरी बना के उनके एलिगेशंस करते हो। इसके बाद हमने हम ओशिवारा पुलिस स्टेशन में, अ, कंप्लेंट एनसी किया और एक रिटर्न कंप्लेंट भी दिया। वैसे ही अंबोली पुलिस स्टेशन में भी एक कंप्लेंट दिया है कि इन्होंने झूठा एलिगेशंस और झूठा केस किया हमारे अगेंस्ट, इसका एक रिटर्न कंप्लेंट अंबोली पुलिस स्टेशन में भी दिया है। अब इस केस के और दूसरे पहलू है जो डिटेल में गणेश जी और सागर जी आपको बताएंगे। ये झगड़ा क्या है मैं आपको बताता हूँ। अ, एक तो डिस्प्यूट है, एक डांसर्स का एसोसिएशन है, सिने डांसर्स एसोसिएशन, उसमें उनके दो ग्रुप है कमेटी के जिसमें झगड़ा उनका चल रहा है। उस झगड़े की वजह से डांसर्स जो उनके मेंबर्स हैं वो परेशान हो रहे थे। अब कुछ डांसर्स गणेश जी के पास आए, उन्होंने गणेश जी को रिक्वेस्ट किया कि हम लोग हमारा सेपरेट डांसर्स का एसोसिएशन बनाना चाहते हैं। गणेश जी बोला मेरे से जो मदद चाहिए मैं कर दूंगा, और गणेश जी ने उनको हेल्प किया, तो नया डांसर्स एसोसिएशन बना। अब उस डांसर्स एसोसिएशन के बनने के बाद ये जो एग्जिस्टिंग डांसर्स एसोसिएशन है उसके मेंबर्स को परेशानी होने लगी, क्योंकि मेंबर्स अगर यहाँ शिफ्ट हो गए तो जो भी है, जो भी इंडस्ट्री में चलता है उनका अफेक्ट होएगा, उनका बिजनेस अफेक्ट होगा। अब इसके चलते दिव्या जी को उन्होंने उनकी कमेटी पे, डांसर्स कमेटी पे ले लिया। जब नवंबर में उनका मेंबरशिप टर्मिनेट हुआ उसके बाद ये सिने डांसर्स एसोसिएशन ने दिव्या जी को अपनी कमेटी पे ले लिया, समझ लीजिए आप सारी घटना को। और उसके बाद ये उनके अगेंस्ट में पर्सनल टारगेट करना शुरू हो गया। बहुत से लोग इनको टारगेट करने लगे हैं। ऑब्जेक्टिव सिंपल है कि ये नया डांसर्स एसोसिएशन जो बना है वो सक्सेसफुल ना हो। और, और एक चीज़ है इसके पीछे, अ, एक, अ, कोऑर्डिनेटर्स एसोसिएशन है, जो सिने डांसर्स का कोऑर्डिनेटर्स का एसोसिएशन है। वो कोऑर्डिनेटर्स क्या करते हैं कि जो भी फिल्म में डांसर्स की रिक्वायरमेंट हो वो उनके थ्रू वो सप्लाई करते हैं। अब बात मैं आपको बताता हूँ इसमें लीगल इशू क्या है। सीसीआई में एक मैटर हुआ था जिसमें विपुल शाह जी ने कंप्लेंट किया था 2014 में। ये जो मेंबर टू मेंबर वर्किंग था कि आप मेरे ही मेंबर्स के साथ काम करोगे और किसी के साथ काम करोगे तो हम लोग आपका नॉन कोऑपरेशन कर देंगे, आपके सेट पे कोई दूसरा काम नहीं करेगा। ये इशू था। कोऑर्डिनेटर्स का इशू ये है कि कोऑर्डिनेटर्स चाहते हैं जो फेडरेशन के अलाइड, अ, एसोसिएशन है उनका कहना है कि सारे डांसर्स हमारे थ्रू ही हायर होने चाहिए और किसी के थ्रू आप ले नहीं सकते। अब कुछ लोग मतलब गणेश जी और कुछ लोग ये अपने अपने डांसर्स हायर करते हैं, इस चीज़ का उनको प्रॉब्लम है। तो ये, ये मल्टीपल चीज़ें हैं जिनकी वजह से गणेश जी को टारगेट किया जा रहा है। ये उसका बैकग्राउंड है। अब गणेश जी को आप पूछ सकते हैं जो पूछना है।
कुछ सवाल करना है आपको?
गणेश जी, आपको लगता नहीं ये, ये जिस तरह का इल्जाम लगा है आपके ऊपर, इतने साल से आप इंडस्ट्री का हिस्सा हैं, इस, इस तरह से जब से, जब से ये मीटू चालू हुआ है ना, तनुश्री के केस से लेकर अब तक, इसका कहीं मिसयूज भी बहुत ज्यादा हो?
ऑफ कोर्स मिसयूज है, इसलिए तो ये जो गलत कायदे का फ़ायदा उठा रहे हैं। बेसिकली मैं वो लड़की दिव्या को जानता भी नहीं, मैंने उसके साथ काम भी नहीं किया। उसने जितने एलिगेशन डाले मुझे पता भी नहीं है कि वो सडनली कहाँ से और क्या ये सब कुछ कर रही है। मैंने उसको कम से कम मेरे ख्याल से वो ग्रुप डांसर थी कुछ 2005 6 7 में, तब उसने शायद काम किया होगा, उसके बाद तो काम भी नहीं किया। और ये सब बेसिकली पूरा प्लान है, बहुत बड़ा गेम है कि मैं किसी भी, अ, हालात में ये डांस मास्टर और डांसर्स के लिए जो सोच रहा हूँ अच्छा करने के लिए, इधर से गणेश आचार्य हट जाए, उनकी कोऑर्डिनेटर्स चले, उनका पूरा काम हो। ये सब बेसिकली बहुत 2-3 साल से फाइट चल रही है, क्योंकि पुराने सीनियर डांसर एसोसिएशन थे, उनके लिए मैं खड़ा रहा, उनके लिए फाइट किया मैंने। फिर उनकी यूनियन ओपन हो गई, फिर पुराने उसके पहले वाले कमेटी आए, उन्होंने फिर वो ऑफिस बंद कर दिया। फिर ये बहुत सारा, फिर कोऑर्डिनेटर के लिए लड़ा, फिर डांस मास्टर एसोसिएशन में मैं जनरल सेक्रेटरी ज्वाइन हुआ, वहाँ पे जनरल सेक्रेटरी का फिर मैंने वहाँ पे बात की, तो वहाँ पे डांस मास्टर की कंप्लेंट्स आने लग गई कि हमको बोल रहे हैं कि कोऑर्डिनेटर्स नहीं, हमारे ही नचाने चाहिए, हमारे ही कोऑर्डिनेटर्स। तो हम लोगों ने बेसिकली 217 कोरियोग्राफर्स के साइन लिए, जहाँ पे हम लोगों ने ये पूरा किया, हमको हमारी मर्जी से काम करना। मैं मेरे असिस्टेंट के साथ काम करता हूँ, मेरा असिस्टेंट कोरियोग्राफर डांसर पूरा कर रहा है कई सालों से, और वही बेसिकली प्रोड्यूसर से पेमेंट लेता है, प्रोड्यूसर से डांसर को पेमेंट करता है। तो ये जो पूरा गेम है, ये बार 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 मेरे पर आने का, ये जो डांस मास्टर और डांसर्स को हेल्प करना, उसके चक्कर में कभी किसी को खड़ा किया जाता है, कभी किसी को खड़ा किया जाता है। अब ये दिव्या कोटियन को इस तरह से खड़ा किया है, तो बहुत बुरा लगता है, लेकिन अभी इसके लिए लड़ेंगे। अ, रवि जी जो करना है वो केस करेंगे और आगे फाइट करेंगे। इसके तहत अगर अभी को जाना है आपको, तो मैं यहाँ पे डांस डायरेक्टर एसोसिएशन के प्रेसिडेंट मिस्टर सागर दास आए, वो भी आपको थोड़ा सा कुछ बताएंगे। फिर ये जो नई यूनियन खुली है, जो वो नई यूनियन बेसिकली आपको यही बताएंगे कि वो डांसर्स कौन है, क्या है। तो प्रीति लाड यहाँ पे उनकी जनरल सेक्रेटरी है, तो इनको एक एक मैं आके आके बताना चाहता हूँ कि इसके पीछे क्या है, इसके पीछे क्यों ये दिव्या कोटियन गणेश आचार्य के बारे में बोल रही है और दिव्या कोटियन के पीछे कौन है जो ये उससे करा रहे। तो आपको इनके थोड़े-थोड़े शब्द से पता चल जाएगा कि है क्या ये मुद्दा। सागर।
गुड आफ्टरनून एवरीबॉडी। मैं कोरियोग्राफर्स एसोसिएशन का प्रेसिडेंट हूँ, सागर दास। Uh, मैं ये बोलना चाहता हूँ कि जैसे हमारे लॉयर ने भी आपको बताया और मास्टर ने बताया कि जैसे ही ये कोऑर्डिनेटर वाला ये प्रॉब्लम हुआ, अच्छा before I start anything I just want to say, ना हमारे यूनियन को ना किसी को भी सिवाय ये एलिगेशंस के, हमको ना फेडरेशन से प्रॉब्लम है ना कोऑर्डिनेटर से प्रॉब्लम था। फेडरेशन जो कर रही है, जो यूनियन चला रही है, जो आफ्टर सीसीआई के बाद उन लोग जो कर रहे हैं वो बहुत काबिल तारीफ है, they are doing good. But what our association is facing because of that is, ये कोऑर्डिनेटर्स पहले नहीं हुआ करते थे। मैं थोड़ा बैकग्राउंड में चले जाता हूँ। जब असिस्ट, जब मैं भी असिस्टेंट था या यहाँ पे और भी असिस्टेंट्स हैं, तो मास्टर जी के जो असिस्टेंट है, ऐसे हम लोग खुद ही बोर्ड पूरा करते थे जो डांसर्स की रिक्वायरमेंट होती थी। फिर ये कोऑर्डिनेटर्स आए, नो प्रॉब्लम, कोई कोरियोग्राफर कोऑर्डिनेटर के साथ काम करना चाहता है, कोई नहीं करना चाहता है। जो हमने पिटिशन भेजा फेडरेशन को, उसमें भी यही लिखा था कि हमको प्रोड्यूसर्स को और हमको ये बोला जा रहा था कि पांच कोऑर्डिनेटर्स के साथ काम करना पड़ेगा सिर्फ। हमने वो पिटिशन में ये लिख के भेजा कि पांच के साथ आप हमें फोर्स मत कीजिए, हम जो जिस वो पांच के साथ भी करेंगे और हम जिसके साथ करना चाहते हैं हम उसके साथ भी करने दीजिए। और ये हमने, अ, मई या जून, जून में हमने भेजा हुआ है ये पिटिशन दो सौ सत्रह, जिसमें सारे कोरियोग्राफर्स, मास्टर जी, रेमो, अ, फराह मैम, ये सारे कोरियोग्राफर्स का उसमें सिग्नेचर था। उसके बाद ये कोऑर्डिनेटर्स, अभी क्या हो रहा है कि हमारे से ये इन्होंने बंद कर दिया। उसके बाद हमने उन, अ, कोऑर्डिनेटर्स के खिलाफ जो हम लोग को फोर्स कर रहे थे कि जाके, तो हमने एक नॉन कॉपरेशन निकाला अपने यूनियन से, जो हमने अपने यूनियन को ही भेजा। आप लोग भी मीडिया वाले हैं, आपका एक यूनियन होगा, आप लोग जब किसी को बॉयकॉट करते हैं तो आप किसी और को नहीं बोलते, अपने मेंबर्स को बोलते हैं। वैसे ही हमने अपने मेंबर्स को बोला, तो हमारे मेंबर्स ने हमारा सपोर्ट किया और वो कोऑर्डिनेटर्स के साथ काम करना बंद कर दिया। हमको वो कोऑर्डिनेटर्स का सॉरी लेटर आया। आप देखिए, हमने कभी एज ए यूनियन या मास्टर ने ऐसा पर्सनली किसी को भी टारगेट नहीं किया है। हमने वो को-, वो कोऑर्डिनेटर्स ने सॉरी लेटर भेजा, इंस्टेंटली सारे लोग वो कोऑर्डिनेटर्स के साथ काम करने लगे। इन, इन, इनफैक्ट मास्टर जी के नेक्स्ट बोर्ड में भी उनमें से एक कोऑर्डिनेटर ने कुछ फॉरेनर्स भी, अ, दिए जो उनके शूटिंग में लगते हैं। तो ये प्रॉब्लम सॉल्व हो गया था। फिर से अभी रिसेंटली हमारे लॉली सर है, बहुत हमारे सीनियर मेंबर है, मैं उनके ग्रुप में डांस भी कर चुका हूँ, उनके सेट पे फिर से, अ, फेडरेशन का एक, अ, विजिलेंस ऑफिसर गया और उन्होंने वहाँ पे शूटिंग, अ, डिस्टर्ब करके उन्होंने बोला कि, अ, आपको इनके साथ ही काम करना पड़ेगा, आपके सेट पे कोऑर्डिनेटर्स नहीं है। तो वो हमने उनको वहाँ पे भी हम गए, वहाँ पे भी हमने समझाया कि ऐसा नहीं है, हमको असिस्टेंट्स का बोर्ड डालना चाहिए। और जैसा, अ, हमारे लॉयर ने आपको समझाया कि सीसीआई का एक वर्डिक्ट है जो आपको, जो प्रोड्यूसर्स के पास गया हुआ है कि member to member working is not compulsory. तो हम वही हम उनको समझाते रहते हैं कि आप प्लीज़, आप मदर बॉडी है, आप हमारा भी सिचुएशन समझिए कि कोई किसी के साथ काम करना चाहता है, कोई किसी के साथ नहीं करना चाहता है, तो आप प्लीज़ फोर्स मत कीजिए। हम भी प्रोड्यूसर्स, मेरे को ये सवाल बहुत आते हैं कि सीसीआई का रूल तो आपके भी अगेंस्ट है। हाँ है, हम गवर्नमेंट को फॉलो करते हैं, हम सारे रूल्स फॉलो करेंगे।
सीसीआई बोलता है मेंबर टू मेंबर वर्किंग, आप फोर्स नहीं कर सकते। हम किसी भी कोई प्रोड्यूसर को हम जाके ये नहीं बोलते कि ये कोरियोग्राफर नहीं है, ये हमारा मेंबर नहीं है, आप इसके साथ काम मत करो। हम वो कोरियोग्राफर को मिलते हैं, हम उनको समझाते हैं कि देखिए हमारा यूनियन 1975 से है, ये सारे लोग जितने लोगों को आप देख के यहाँ पे कोरियोग्राफर बन रहे हैं या उनसे सीख के बन रहे हैं, ये हमारे मेंबर है, तो आप प्लीज़ आइए और यहाँ पे एफिलिएट हो जाइए और यहाँ का जो भी है मेडिक्लेम वगैरह ये वो जो भी इंश्योरेंस वगैरह होता है उसके आप एक पार्ट बन जाएंगे। हमने कभी भी किसी प्रोड्यूसर को फोर्स नहीं किया। अ, रही बात, अ, अ, दिव्या का जो मैटर था एक, अ, वो मुझे नहीं बोलना चाहिए, फिर भी मैं बोल देता हूँ कि हमने जो दिव्या का भी नॉन कॉपरेशन निकला था वो हमने कोई प्रोड्यूसर को नहीं भेजा है, हमने सिर्फ अपने मेंबर्स को भेजा है। ये दो बातें क्लियर हो गई हमारी। अब मैं, अ, जो आईएफटीडा के, अ, जीएस को बुलाऊंगा बोलने के लिए। उसके पहले मैं एक बात क्लियर करना चाहता हूँ जो आज का मुद्दा नहीं है बट वो बहुत वो टॉपिक उठते रहता है, जो मास्टर जी इव-, इवेंट कर रहे हैं, एक शो कर रहे हैं, चैरिटी शो, उसके लिए मैं थोड़ा डिटेल देना चाह रहा हूँ कि काफ़ी लोग ये बोलते हैं कि अरे वो शो हो रहा है, वो मास्टर जी के असोसि-, अ, फाउंडेशन में क्यों जाने वाला है पैसा और ऐसे कैसे डांसर्स का पैसा ये वो। पहली बात तो कोई भी आर्टिस्ट डोनेशन नहीं दे रहा है, ये एक चैरिटी शो हो रहा है। Donation is given, charity is raised. Master ji before he became the general secretary, जब हम मास्टर जी से मिले थे इलेक्शन के पहले कि मास्टर जी प्लीज़ हमारी यूनियन भी थोड़ी टफ टाइम से जा रही है, आप प्लीज़ यहाँ पे आइए और हमको मदद कीजिए, तब मास्टर जी ने हमें बोला था कि मैं यार ऐसा कुछ प्लान कर रहा हूँ कि, अ, सारे डांसर्स को और जो सीनियर कोरियोग्राफर्स हैं जो तकलीफ में है, असिस्टेंट्स हैं, मैं उनके लिए कुछ करना चाहता हूँ। तो मैंने आर्टिस्ट लोग से बात करके रखी है ऑलरेडी, तो मैं एक शो प्लान करूँगा और उसके, उसका जो भी बेनिफिट्स होगा वो मैं इनको दूंगा, ये सारे डांसर्स को और कोरियोग्राफर्स जो जिन, जिनको ज़रूरत है। और ये जो पूरा इवेंट प्लान हुआ, इसमें जो पैसे लगने थे, जो भी बिगनिंग अमाउंट जो लगना था, वो मास्टर जी का ही लगना था। और ये मास्टर जी जीएस बनने के बाद इन्होंने ये डिसीजन लिया, ऐसा नहीं है। मैं खुद प्रेसिडेंट बनने के पहले जब मैं जॉइंट सेक्रेटरी था, तब जब मैं मास्टर जी से मिला, और भी मेरे बहुत सारे कमेटी मेंबर्स हैं जो मिले तभी मास्टर, तो इसमें इन्वेस्टमेंट मास्टर जी का था, 27 आर्टिस्ट का लेटर है, एक भी आर्टिस्ट उसमें से किसी और ने नहीं लाया है, सिर्फ मास्टर जी और मास्टर जी की टीम ने लाया है वो आर्टिस्ट। और वो सारे आर्टिस्ट ने मास्टर जी को ये बोला, आप, आप जानते होंगे कि यूनियन में यूजुअली आप अच्छा करना चाहते हैं, बट सब लोग को ये लगता है कि ये, ये क्यों अच्छा करना चाहता है। तो यूनियन में आते ही आपका जो काम करते रहता है ना, पॉलिटिशियंस का भी इसका उसका किसी किसी का नाम खराब होते रहता है अच्छा काम करने में। अभी जब मास्टर जी ये काम करना चाहते हैं अपनी तरफ से, ना इसमें मा-, किसी और का इन्वेस्टमेंट लग रहा है, ना आर्टिस्ट कोई और ला के दे रहा है। फॉर एग्जाम्पल कोई भी बड़ी चैरिटी जब चलती है तो वो किसी गरीब का भला करना चाहती है। इसका ये मतलब नहीं होता है कि गरीब जाके वो चैरिटी फाउंडेशन के बाहर खड़े हो जाए और बोले कि हमारा पैसा है आपको हमको देना चाहिए, आप कैसे आपके फाउंडेशन में आ रहा है। सारे आर्टिस्टों ने मास्टर जी को ये बोला, और मैं आर्टिस्ट का नाम नहीं लूंगा, मैंने खुद सुना है मास्टर जी जब बात करें स्पीकर पे कि सॉरी मास्टर जी मैं आपका नाम ले रहा हूँ, उन्होंने कहा है कि, अ, गणेश यार मेरे को तेरे पे भरोसा है, मैं तेरे लिए कर रहा हूँ, मैं कोई यूनियन के लिए नहीं कर रहा हूँ ये शो, तू जहाँ बुलाएगा मैं 5 मिनट आके नाच के चले जाऊंगा वहाँ पे।
So very clearly, there is no money that any artist is giving. The whole show will be arranged. They will come, they will perform. Channel will be involved, lawyers will be involved, and the money is going to go to Ganesh Acharya Foundation because Ganesh Acharya is the one who's the whole and soul of this. He involved us, that is, वो उनका बड़प्पन है कि वो डांसर्स के लिए करना चाहते थे तो डांसर्स की कमेटी को ले रहे हैं। और ये तो ये एक डाउट मैं बहुत क्लियर कर लेना चाहता हूँ कि कोई यूनियन का पैसा नहीं लग रहा था, मास्टर जी का लग रहा था। Preeti, Preeti Lad is the General Secretary of IFTDA, the new union. Uh, she'll say a few things.
Thank you Sagar sir. Hello everyone, my name is Preeti Lad. Uh, हमने जो नई यूनियन खोली है एएफिडा, मैं उसकी जनरल सेक्रेटरी हूँ। Uh, मैं छोटा सा एक डिस्क्रिप्शन देना चाहूँगी एएफिडा के बारे में। ये यूनियन इसलिए खुली है क्योंकि हम सीडीए के डिस्प्यूट से थक चुके थे। डांसर्स परेशान हो रहे थे, डांसर्स को समझ में नहीं आ रहा था कि उनको हर शूटिंग में जाके इतनी तकलीफ़ क्यों हो रही है, जबकि डांसर्स का काम है कि उनको एक कोरियोग्राफर के शूटिंग के लिए बुलाया गया है, उनको शूट करना है, they they are getting paid for it और उनको जाना है। बट हर शूटिंग में उनके साथ ज़बरदस्ती, अ, दादागिरी करना, उनको इल ट्रीट करना, ये सब चीज़ें डांसर्स एक हद तक बर्दाश्त कर, कर, कर रहे थे और अचानक दे थिंक that उनका सेल्फ रिस्पेक्ट भी कोई चीज़ है। तो इसके लिए वो हमने सबने डिसाइड किया कि हम किसी के अंडर क्यों काम करें, क्योंकि कोरियोग्राफर हमें काम दे रहा है। इसके लिए मास्टर जी जनरल सेक्रेटरी होने के नाते हम उनके पास गए और हमने कहा कि मास्टर जी हमें प्लीज़ हेल्प कर दीजिए, क्योंकि अभी बहुत ज़्यादा गुंडागर्दी हो रहा है और इनडायरेक्टली ये कोरियोग्राफर्स को भी अफेक्ट कर रहा है। इसके लिए हमने ये नया, अ, यूनियन का इनॉग्रेशन किया फर्स्ट को, और, अम, उसका नाम है AIFTDA, it is All India Film Television and Events Dancers Association. But इस एसोसिएशन के, अ, ओपनिंग से हमने कभी कोई भी एंटी एसोसिएशन एक्टिविटीज़ नहीं की, हम हमारे सीडीए डांसर्स के साथ ही है। बट फ़र्क सिर्फ इतना है कि सीडीए एसोसिएशन के ट्रेड यूनियन नंबर पे डिस्प्यूट चल रहा है, तो हम वो ट्रेड यूनियन नंबर के ऊपर कोई भी फाइट नहीं कर सकते, कभी डांसर्स का पेमेंट अटक जाए या कोई किसी को इल ट्रीट करे, क्योंकि डिस्प्यूटेड केस ऑलरेडी कोर्ट में है। इसके लिए हमें सोचा कि हम थोड़ा लीगल हो जाते हैं, इसके लिए एक नया एसोसिएशन खोला, नया ट्रेड यूनियन नंबर हमने अप्लाई किया, तो ये गवर्नमेंट रिकॉग्नाइज लीगल कंपनी है जहां पे हम सीडीए डांसर्स को एनरोल कर रहे हैं। ये लाइफ टाइम मेंबरशिप है और थैंक्स टू मास्टर जी, जिसके वजह से आज जो डांसर्स कंफ्यूज थे, उन्हें समझ में नहीं आ रहा था कि हम क्या करें, उनको एक छत मिली है। तो लोग वही है, लोग वही हैं, सिर्फ छत नहीं है। छत नहीं है क्योंकि डांसर्स को अपना खुद का सिक्योरिटी भी देखना पड़ेगा। और इसी चलते मास्टर जी ने ये जो शो का, जैसे सागर सर ने बात किया, तो ये सारे डांसर्स के लिए पैसा जाता है, लेकिन ये उन खास डांसर्स लोग के लिए है जिनको पता है कि हम लीगली खड़े रह के अपने खुद के राइट के लिए लड़ रहे हैं। ये उन डांसर्स के लिए नहीं है जो खुद के लिए नहीं लड़ पा रहे। तो हम, मेरी सबसे गुजारिश है कि प्लीज़ आप आगे आइए और ये लीगल एसोसिएशन का हिस्सा होइए, जिधर मास्टर जी ने जो शो अपने खुद के हिम्मत पे, अपने खुद के कॉन्टैक्ट्स पे खड़ा किया है, जिनके ऊपर हमारा भी कोई राइट नहीं है, पर ये उनका बड़ापन है कि उन्होंने ये सारे फैसिलिटीज़ हमें दिए हैं। और सारे सीनियर्स लोगों को आज जो ना, ना, ना मास्टर जी खड़े करके जो रिटायरमेंट ले चुके हैं एक्स एसोसिएशन से, जिन्होंने twenty twenty thousand thirty thousand दे के ऑल सीनियर्स को रिटायरमेंट दे चुके हैं, तो वो, वो मास्टर जी को क्या ज़रूरत है किसी को आके आगे करके बोलना कि आप मेंबर बन जाओ, मैं आपको फैसिलिटी दूंगा। क्यों? क्योंकि उनके भी घर मास्टर जी के वजह से ही चलते हैं। बाकी कोई कोरियोग्राफर नहीं है इंडस्ट्री में जो डांसर्स के बारे में इतना सोचता है। और रही बात छोटी सी ये दिव्या कोटियन के बारे में, दिव्या कोटियन के बारे में सिर्फ इतना इतना कहूंगी कि हाँ, एक टाइम ऐसा था कि वो मेरी दोस्त थी, वो हमारे साथ उठती बैठती थी, हमारे साथ बातें होती थी, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि वो मास्टर जी के यहाँ पे काम करती थी। लेकिन अचानक से वो हमारे साथ घूमती भी रहती थी, लेकिन अचानक से पता नहीं उसको क्या हो गया है, वो या तो ये कोई पैसे को चक्कर में कर रही है या कोई किसी के दबाव में कर रही है या कोई कुछ किस चीज़ में कर रही है हमें पता नहीं है। लेकिन उसने जो भी एलिगेशंस लगाए ना मास्टर जी पे, तो उसका तो कोई प्रूफ है नहीं, क्योंकि ऐसा कुछ कभी हमने मास्टर जी के खिलाफ कोई लड़की आके उठ के ये कहे, क्योंकि एक एक शूटिंग में मास्टर जी के पास डेढ़ सौ दो सौ लड़कियां डांस करती है। अगर ये डेढ़ सौ दो सौ लड़कियों को ये सब चीज़ खड़े रख के पूछेंगे तो वो भी इसने कभी एक्सपीरियंस नहीं किया है। तो दिव्या कोटियन ही क्यों, जबकि उन्होंने काम ही नहीं किया मास्टर जी के साथ। मैं इतना ही बोलूंगी कि प्लीज़ कोई एलिगेशंस ऐसे आदमी पे जब लगाते हैं तो प्लीज़ आप पहले प्रूफ कीजिए कि ऐसे कुछ आदमी का ये सब चीज़ों में हाथ है, because ये रियली फनी साउंड करता है और कुछ नहीं। Thank you so much dancers for all the cooperation. Thank you master ji.
हाँ जी, कुछ पूछना?
एक सवाल और, जब मैं आपको, प्रभु सर को, सरोज जी को एक ही फ्रेम में नाचते हुए देखता हूँ, I get goosebumps.
हाँ जी। हम्म
क्या, क्या दोस्ती है, क्या मोहब्बत है, क्या भाईचारा है।
हम्म हम्म हम्म
और उसके बाद सरोज जी खुद इतनी दिग्गज कोरियोग्राफर रही, हम सब जानते हैं, उसके बावजूद उनका आपके खिलाफ खड़े होना या आपसे डिसएग्री करना, how do you see this?
हम्म हम्म हाँ देखिए, ये मैं सब चीज़ को बेसिकली कहना नहीं चाहता हूँ क्योंकि मुझे अच्छा नहीं लगता। बहुत सीनियर कोरियोग्राफर है, मैंने, मैंने तो उनके साथ ज़्यादा काम किया नहीं, मेरे गुरु कमल मास्टर जी थे, लेकिन जिन्होंने जो भी एलिगेशन उस वक्त डाले थे तो मैंने बस शांति से उसको, क्योंकि मैं नहीं चाहता था कि उनके ऊपर मैं कोई केस डालूँ और उनको कोर्ट में खींचूँ, वो, वो तो एजेड है। लेकिन सरोज जी के बारे में ये बोलना मुझे बहुत बुरा लगता है कि सरोज जी को अगर ये डांसर्स के बारे में बोलना है तो सरोज जी कौन से यूनियन में बैठ के ये बात कर रही है?
कौन से उधर के लोग हैं, जब उनको मालूम है कि सीडीए के दो ऑफिस बंद है तो आप वो पहले ऑफिस खोलो, वो ओरिजिनल सीडीए में जाओ, फिर मुझे बोलो। आप वहाँ बैठे हो जहाँ पे कोई डांसर्स ही नहीं है, कोई अजीब अजीब से लोग हैं, दाढ़ी दाढ़ी वाले गुंडे गुंडे टाइप के लोग हैं, वहाँ पे आप उनका इनॉग्रेशन कर रहे हो और सब बोल रहे, अच्छी बात नहीं। सरोज जी को जहाँ तक मैंने जितना हेल्प किया मुझे पता है, मैंने बागी का गाना किया था एक दो तीन, तो मैंने साजिद भाई से पूरा पेमेंट मैंने कोरियोग्राफ किया था, मैंने उनको दिया था। बोलना नहीं चाहिए, बहुत सारी चीज़ें में सरोज जी को हेल्प किया। सरोज जी ने एक बार भी मुझे कॉल नहीं किया कि क्या हो रहा है क्या नहीं, मैं उनको सब सच बताता। तो ये अब मुझे सरोज जी के बारे में ज़्यादा बात नहीं करना है, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि वो बहुत एजेड है और इस सब चीज़ में आए। उनकी मर्जी थी, उन्होंने बोला मैं मेरे वकील के थ्रू जो जवाब देना है वो दूंगा।
इस तरह के जब इल्जाम लगते हैं, एक दिग्गज, आप खुद इंडस्ट्री का इतना बड़ा हिस्सा हैं, एक आदमी का you know मान सम्मान कोई बात आती है, आप केस कर रहे हैं, आपका लॉयर आपके साथ है, लेकिन रेपुटेशन कहीं ना कहीं धूमिल होती है।
हम्म हम्म हो,
क्या, क्या कहना चाहेंगे?
होती है, लेकिन जब कीचड़ उड़ता तो धोया भी जाता है ना, तो बिना धोए सुखाऊंगा थोड़ी कीचड़ को। और मैं, मुझे प्रॉब्लम नहीं है, मैं अगर मेरी फैमिली को प्रॉब्लम नहीं, मेरी बीवी है, मेरी बेटी है, उन लोग जानते हैं कि मैं क्या हूँ क्या नहीं। और दूसरी बात, अगर ये डांस डायरेक्टर और डांसर्स के बीच में अगर गंदगी है, कीचड़ पड़ा है और मैं उसके बीच में उतरा हूँ साफ करने के लिए, तो थोड़ा बहुत उड़ेगा और मैं उसके लिए रेडी हूँ, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। हाँ,
Somebody from the family can comment on this.
कुछ बोलना है?
मेरे को 19 साल हो गए हैं गणेश के साथ और मुझे पता है गणेश कैसे हैं। इतने लोगों की मदद की है, अभी मदद कर रहे हैं तो लोग ऐसे बातें बना रहे हैं, तो जिनको जो बातें बनानी है बनाने दो, हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता।
काफी ज़्यादा लोग रहते हैं, आपको लगता है कि इसका कुछ एक म्यूचुअल बीच का रास्ता निकलना चाहिए जहाँ, जहाँ सब बैठ के इस बात को सुन पाए?
हम्म
This is a you know second press conference I be attending in this in the same context which will be happening, और मुझे खुद को भी लगता है कि हमेशा Ganesh Acharya ही।
yes yes ये <laughs> देखिए, ये पूरी इंडस्ट्री चलती है, इसकी मदर बॉडी है फेडरेशन। फेडरेशन को ये जो सीडीए का डिस्प्यूट चल रहा है, इनको बिठा के बात करना चाहिए, इनका प्रॉब्लम सॉल्व करना चाहिए। और डांस डायरेक्टर के सेशन में तो कोई है ही नहीं, हम लोग है, हम लोग वो सब अपनी तरफ से कर रहे हैं, जो हमको लड़ना है। हम लोग बहुत स्ट्रांग है और बहुत सारी चीज़ें हमने बहुत अच्छी की है। तो ये जो दो सीडीए बंद है, डेफिनेटली मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि उन लोग आए, ये उनका री इलेक्शन कराए। तो ये जो प्रीति की यूनियन है, ये भी उन लोग उधर जाके बंद करके, वही है डांसर्स, तो फेडरेशन इनको हेल्प करे, सच जाने, देखे और उसको ओपन करे। और रियल जो सीडीए है उसको ओपन, चार चार ऑफिस है, चार चार ऑफिस है इनके बंद है, लेकिन इनके पास आज घर नहीं है। इनके मेहनत के, इन्होंने मेहनत किए हुए चार ऑफिस आज बंद है।
ये कोई देख नहीं रहा है, अच्छी बात नहीं। और मैं देख रहा हूँ तो शायद मुझे चश्मा पहनाया जा रहा है, मैं लेकिन खुली आँख से देख रहा हूँ, कोई फ़र्क नहीं पड़ता।
आपने जो कंप्लेंट की है उसके बारे में थोड़ी सी डिटेल बता दीजिए, और क्या आपको लगता है कि कहीं मानहानि का भी केस करना चाहिए?
यस, मैं इसमें रवि जी को बोलूँगा बोलने के लिए कि क्या डेफिनेटली मैं नहीं इस चीज़ को छोड़ूँगा। अगर वो मुझे इस बात से धमकाना चाहते, डराना चाहते, तो मैं नहीं डरूंगा। मैं अगर आया हूँ डांस मास्टर और डांसरों के लिए अच्छा करना तो मैं करूँगा, चाहे कुछ भी हो जाए।
सी, जहाँ तक लीगल एक्शन का सवाल है, अ, हम क्या-क्या कर रहे हैं मैं आपको अभी सारा डिस्क्लोज नहीं करूँगा, लेकिन वी आर डूइंग एवरीथिंग जो सिविल क्रिमिनल जो पॉसिबल एक्शन है। इनफैक्ट मैं आपको बता दूं, जब ये नोटिसेस चल रही थी तभी मैंने सजेस्ट किया था कि ये जो एलिगेशंस कर रहे हैं कि हमको, मुझे धमकी दे रहे, करियर बर्बाद करेंगे ये वो, मैंने बोला ये सब गलत है। हम तभी भी एक्शन ले सकते थे, दो ऑप्शंस थे कि तभी एक्शन ले। अब उसमें मैंने एक, एक किया था कि क्या होता है generally, generally I am saying this with responsibility, कोई भी कायदे का सही इस्तेमाल करने भी वाले लोग होते हैं और गलत इस्तेमाल करने वाले भी होते हैं। तो मैंने बोला अगर लेडी इन्वॉल्व है तो कभी ऐसा भी हो सकता है कि वो कुछ और एलिगेशंस कर ले, ये भी टाइम आ सकता है आगे। ये मैंने अब इनको सबको मीटिंग में बोला था, तो तब मैंने ये प्रिडिक्ट किया था कि ऐसा भी कुछ होगा आगे चल के, तो हमको डिसाइड करना है कि अभी से उसको एग्रावेट करे कि बाद में करे। अल्टीमेटली वो टाइम आ गया है, तो we will take all possible action, जैसे आपने बोला सारे एक्शंस लेंगे।
हाँ जी, नहीं था। हाँ जी, नहीं विजिबल मैं था उधर, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ मैं नहीं था। हम लोग की मीटिंग चल रही थी वहाँ, मैं जनरल सेक्रेटरी हूँ। वो आप जो वीडियो देख रहे हो मैं पासिंग का है। मुझे चांदीवली में टाइगर और श्रद्धा का गाना करने पहुँचना था वहाँ पे। मेरे पूरे सेट के अहमद सब वेट कर रहे थे। तो ऑलरेडी हमारी मीटिंग चल रही थी, मीटिंग में वो लड़की नहीं थी उधर, क्योंकि वो है नहीं, वो बाहर थी। हम लोग की मीटिंग हुई, मीटिंग ख़त्म हुई और आप देखेंगे वीडियो में मैंने मेरे ड्राइवर को इसको बोला चल लेट हो रहा है, और मैं निकल गया, उसके बाद ये हुआ है। तो ये डेफिनेटली अगर वहाँ खड़े रह के उनकी मैं झगड़ा देख रहा हूँ, फाइट देख रहा हूँ, तो लेकिन आप पूरा वीडियो क्लिप मैं माँगता तो मैंने भी वहाँ से लाया हूँ, आप देख सकते हैं कि मेरी पासिंग हुई, उसके एक मिनट के बाद मैं नीचे उतरा हूँ, उसके एक मिनट के बाद निकला हूँ। वो वीडियो भी आप देख सकते हैं, मैं लेके आया हूँ दिखाने के लिए। और वो देखना आपको वीडियो दिखा दूँ।
ये पूरा दिखा रहा है तू के लिए था। अब उसमें अब उसमें उसने इतनी सब वहाँ पे जाके फिर इनकी कुछ फाइट हुई, फिर इन्होंने जाके उधर एनसी लिखी, फिर उसने क्रॉस एनसी में मेरा नाम डाला गणेश आचार्य। वो तो ठीक है, मेरे को मुझे पता ही नहीं था। उसके बाद मैं कल दूसरे दिन शूटिंग कर रहा था टाइगर उधर, सडनली 11 बजे से मेरे सेक्रेटरी के फोन चालू हो गए कि मीडिया फोन कर रही है, मीडिया फोन कर रही है, मीडिया फोन कर को आना है। बोले हुआ क्या? तो दिव्या ने ऐसा ऐसा वुमन कमीशन में डाला हुआ है कि गणेश आचार्य ने 2009 में कुछ पॉर्न फिल्में दिखाई है, उनके बोलने पे मारा है, वो सारे। अब फिर उसके बाद मीडिया आई, फिर उसके बाद ये सब चालू बातें चालू हुई। और बोलिए। हाँ जी, आया वीडियो वॉइस? हाँ बोलिए।
फेडरेशन वाले कह रहे थे, कह रहे थे कि वो विशाखा जो, अ, कमेटी बनती है खासतौर से इस तरह के आरोपों को लेकर, वो आपके लिए भी बनाई जाएगी और जैसा एक्शन साजिद खान के साथ लिया गया था फेडरेशन वो आपके साथ।
हाँ जी, हाँ जी, यस ऑफ कोर्स, हाँ ऑफ कोर्स, मैं अगर मेरे सच है तो मेरे पे एक्शन उठाए, मैं जाऊंगा, इसमें कोई बात ही नहीं है। फेडरेशन का पूरा हक है ये करने का, मदर बॉडी है, उनको ये करना ही चाहिए। सिर्फ मेरा एक ही रिक्वेस्ट है फेडरेशन की, ये सब चीज़ें जो इन्होंने जो कोऑर्डिनेटर यूनियन बनाई है और ये जो जिसकी वजह से हमारे डांस मास्टर को तकलीफ हो रही है, और ये सब बैठ के सॉल्व करें इसको, क्योंकि डांसर्स को शांति से काम करना चाहिए, डांस मास्टर को शांति से काम करना चाहिए, अच्छा उनको फ्यूचर है, उनको आगे बढ़ना चाहिए। और कुछ किसको कुछ कहना? वन टू वन नहीं होने वाला है, जो भी है अभी इधर ही प्लीज़ जिसको पूछना है पूछे, क्योंकि मैं शूटिंग छोड़ के आया हूँ और रवि जी भी बहुत बिजी है। किसको कुछ पूछना है? हाँ, एनसी का कॉपी देना, मेल कर सकता हूँ मैं सब। किसको कुछ और पूछना है?
वकील साहब, आपने डिटेल में बताया था कि कौन-कौन से वो लगा के आपने किया, अगर वो बता देना तो हम मतलब you know, हाँ आपने तो लगा दिया वो तो।
सर एलिगेशन क्या लगा है आपने वो बता दीजिए।
आपकी शिकायतें क्या क्या है?
डिफेमेशन, डिफेमेशन का है और उन्होंने झूठा एलिगेशन और झूठा केस किया है, ये इसी से रिलेटेड है सब। मैं, अ, जब हम करेंगे, अभी कोर्ट में किया नहीं है तो हाँ, ओशीवारा और अंबोली।
ये पुलिस स्टेशन ओशीवारा।
हाँ।
पुलिस में जो शिकायत दर्ज कराई उसमें अगर आप डिटेल में बताएं, जो आपकी शिकायत में आपकी मास्टर जी की जो शिकायत है वो अगर आप थोड़ा सा
झूठे बेबुनियाद आरोप करके इनके ऊपर इनका, अ, अ, जो रेपुटेशन है उसको उन्होंने नुकसान पहुंचाया है और उनका डिफेमेशन किया है, एक है। और दूसरा उन्होंने झूठा केस, झूठा एलिगेशन किया है, एक दूसरा ये है। ये दो चीज़ें।
क्या वुमेन कमीशन से अभी तक आप लोगों को कोई बुलाया, बुलावा आया था क्या?
नहीं,
नहीं, इनको ऑफिशियली अभी तक कोई बुलावा नहीं आया।
आपको कुछ कहना है? आपको कुछ कहना था?
अ, वो दिव्या, जहाँ तक मेरी बात हुई थी उसने कहा एफआईआर में उसने ये मेंशन नहीं किया है, ये एडल्ट फिल्म वाली बात जो है वो अभी तक वो सिर्फ मीडिया से बोल के आई है और उन्होंने एफआईआर में ये चीज ऐड ऑन नहीं किया है, तो इस पर क्या कहना चाहेंगे आप?
नहीं, हम जो झूठा केस बोल रहे हैं, उन्होंने जो एनसी में लिखा है कि इनके कहने पे ये दो लड़कियों ने मुझे मारा, ये झूठा एलिगेशन है। अब उन्होंने केस में वो वहाँ पे एनसी में वो चीज़ नहीं बोली है, बराबर है, बट वो आगे भी कुछ करेगा क्योंकि वुमेन्स कमीशन में गई है ऑलरेडी, तो पब्लिक में ऑलरेडी उनका डिफेमेशन कर ही दिया है, तो, अ, वुमेन्स कमीशन में ऑलरेडी उन्होंने वो चीज़ रखी दी है, तो जो उन्होंने करना है उनका बदनामी ऑलरेडी कर दिया है।
क्या बोला जो?
आई एम सॉरी, मैं थोड़ा सा इसी मामले में बात करना चाहूँगी। Uh, ये, ये जो एनसी कॉपी है उसमें तो शायद उसने मेंशन नहीं किया, क्योंकि, uh, आई एम सॉरी, मैं थोड़ा सा एक इमोशनल बात करना चाहूँगी। जैसे मैंने आपको पहले कहा कि दिव्या हमारी दोस्त हुआ करती थी, लेकिन जब वो, वो प्रीमाइसिस में हमें दिखी तो उसको already I have personally given her a warning. वो अब सीसीटीवी वहाँ पे जो आप है वहाँ पे बैठी थी, वो ऑलरेडी वहाँ पे प्रेजेंट थी। तो मैंने बोला अगर आपको बात करनी है तो I can ask permission from all the respected people who are sitting on the post. तो उन्होंने उनको कोई बात नहीं करनी थी। एंड ये जो झगड़ा हुआ है जिसमें मास्टर जी का एग्जिट दिखाया है, वो झगड़ा इस बलबूते पे हुआ है because she started using abusive language and all regarding to the choreographers and the new association where I am the general secretary. But उसके अलावा जब हम पुलिस स्टेशन गए, as a friend she has cried in front of me and she said okay हो गई गुस्सा गुस्सा में बात, अभी कुछ करते हैं, मतलब हम लोग नया शुरुआत करते हैं। ये बात हुई थी मेरे बीच में। आप अंबोली पुलिस स्टेशन की सीसीटीवी फुटेज भी देख सकते हो अगर आप, अगर आपको पुलिस स्टेशन में मिलती है तो। I am sitting next to her and we are talking about it. वो इतना सडन था कि मास्टर जी का नाम कहीं भी प्रेडिक्टेबल नहीं था कि उनका नाम आएगा, लेकिन जो वुमेन्स कमीशन में उन्होंने जो दिया हुआ है उसमें ये लिखा हुआ है कि मास्टर जी वो जो पॉर्न के बारे में बात कर रहे हैं, और वो एज अ सेलिब्रिटी अगर वो हमारे और मेरे और जयश्री के बारे में कुछ बोलती तो शायद ये बात इतनी नहीं उछलती, but just because he is a male celebrity, he is been in this industry and people have been surviving because of him to lot of extent. तो उसको पता था कि इनको टारगेट बनाना है, तो शायद वो पॉर्न वाली बात उनके केस को बहुत हाईलाइट कर सकती थी, इसके लिए उनका इस्तेमाल कर दिया गया है। Thank you so much.
ये दूसरी बार हुआ है आपके साथ जब दोनों पुराने केस हैं, पहले भी लड़का वाले मामले में
हम्म, उसमें तो मुझे क्लीन चिट मिली है, आपको मैंने भेजा भी है, मुझे कोर्ट के थ्रू मिली है और वो कोर्ट के थ्रू लड़ाई हुई थी।
हाँ हाँ हाँ।
अभी ये क्या है ना, बार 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 ऐसा होगा तो अभी फिर आना ही होगा, क्योंकि मेरी फैमिली है, मेरी वाइफ है, मेरी बेटी है, हर उनके भी फैमिली है। ये अच्छा नहीं है कि, अ, बार बार किसी के ऊपर आप, आप अच्छा नहीं कर सकते हो, दूसरा अच्छा कर रहा है तो उसके ऊपर बार बार आप, अ, लांछन उठा रहे हो।
क्या आपको लगता है कि ये जो इस तरह के मामले हैं जिनमें लड़कियाँ शिकायत करती हैं तो ये बात उछल के आपकी बदनामी तो हो जाती है, जब कोर्ट केस आता है तब उसकी उतनी बातचीत नहीं होती कि आप
नहीं, अब होगी, अब होगी, इस टाइम होगी। और मैं सब इसलिए तो मैंने Press Confrence रखी है, इसलिए तो। और मैं हम मैं पूरा इस चीज़ का, अगर मेरी गलती है तो मैं सजा करने के लिए भी हूँ, अगर गलती नहीं है अब मैं क्लीन हूँ तो मैं सबके सामने लेके आऊँगा।
क्या दुरुपयोग उठा रही है लड़कियाँ, ऐसा लगता है आपको?
<laughs>
It's not appropriate to say comment on this things. जो फैक्ट है वो फैक्ट है।
क्या लगता है सरोज जी का दिव्या का साथ देना इस चीज को बहुत ज्यादा मोटिवेट कर रहा है?
बेसिकली मैं क्या बताऊँ, क्योंकि उस वक्त, अ, मुझे जहाँ तक बोला गया था तो, अ, इन्होंने पूछा कि तू यहाँ क्या आया, तो उसने बोला था कि मैं सरोज जी को मिलने आई हूँ, और सरोज जी तो आई नहीं थी खुद, तो मुझे पता नहीं शायद क्योंकि जो यूनियन से वो कमेटी में है वहाँ सरोज जी एम्बेसडर है वहाँ की, जबकि सरोज जी को वहाँ नहीं होना चाहिए था, वो इनलीगल है। वहाँ पे कौन वहाँ का चेयरमैन है या वहाँ कौन प्रेसिडेंट है या वहाँ पे वो राज करके कोऑर्डिनेटर है, वो वहाँ, वहाँ पे कर रहा है, और ये सब पूरी एक मिली भगत है। और तो मुझे नहीं लगता कि ये सब होना चाहिए बेसिकली। क्या हो सरोज जी जी से नहीं ज़रूरत नहीं है। और कुछ बा-, बात करनी?
ये बात करनी है कि जो आप जिसको लेके इतनी अफरा तफरी का माहौल है, जो आप चैरिटी शो करने जा रहे हैं, आपने बहुत कम बताया है, आप नाम नहीं बता रहे हैं।
हाँ
अक्षय तो मुझे पता है।
है ना, और सबके लेटर है मेरे पास, इसमें छुपा नहीं गया। नहीं, अक्षय है, वरुण है, रणबीर है, कैटरीना है, सोनाक्षी है, आयुष है, टाइगर है, सब है।
कब करने जा रहे हैं गणेश जी, वो भी बता
ये देखिए क्या है ना, ब-, मैं अभी थोड़ा सा ईद आई नहीं, बकरा कटा नहीं, शीरकुरमा खाने वाले तैयार हो गए, मुझे समझ में ही नहीं आ रहा। <laughs> मैं तो कोशिश ही कर रहा हूँ, मैं अब, और मैं ये सब, इस, ये सब चीज होने से मैं पीछे थोड़ी हटने वाला हूँ। जो मुझे करना है मैं करूँगा अच्छी तरह से, इससे कुछ नहीं होगा। <laughs> ऑफ कोर्स ये
कहीं, कहीं ना कहीं ये सब वजह है जो आप इस राह पे आए।
नहीं, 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 ये, ये सब वजह नहीं, ये बहुत छोटी सी वजह है। अच्छा करने के लिए मुझे छोटी वजह का सामना करना एकदम इम्पोर्टेंट। बेसिकली मैंने सोनी में बात की थी कलर में, तो कहीं से कहीं रजनीश धुलिया जो डायरेक्टर है भूज के, उनसे कॉन्टेक्ट था, उन्होंने बोला कि इनमें शायद मर्ज हो रहा है ये, ये, ये चैनल ऐसा उड़ता, तो उसके वजह से मुझे उन्होंने रोका है कि मार्च अप्रैल में डेफिनेटली करेंगे। और मैं, अ, मैं बेसिकली सच बताऊं, मैं ये डांसर्स या डांस मास्टर्स के लिए या सोच नहीं रहा, मैं अपनी खुशी के लिए कर रहा हूँ, क्योंकि मैं एक डांसर था, मैं मेरी वाइफ, मेरी बेटी को ये बोलता हूँ कि आज इन लोग पूछते हैं मुझे कि आप क्यों लड़ते हो, बोला आज अगर मेरे डैडी डांसर नहीं होते तो मैं डांसर नहीं होता, मैं डांसर नहीं होता तो मैं असिस्टेंट कोरियोग्राफर नहीं होता, कोरियोग्राफर से कोरियोग्राफर नहीं बनता, वो नहीं होता तो आज ये नहीं होता जो गणेश आचार्य। तो मुझे नहीं पता कि बाकी कोरियोग्राफर्स या बाकी क्या सोचते हैं, ये मैं मेरे संतुष्टि के लिए कर रहा हूँ। मेरे इसलिए कि एक छोटे से स्लम एरिया में चाल में रहने वाला गणेश आचार्य को आज ये डांसर्स ने और कोरियोग्राफर्स ने बहुत कुछ दिया है। ये मेरे दिल की फीलिंग है, तो मैं उनके लिए लड़ूंगा। मेरे मेरे साथ मेरी फैमिली है, मेरी माँ है, तो ब-, जरूर ये भी बता दूँ, ये तालियां इन लोग मारे, इनकी फीलिंग्स है, इनको बिठाया नहीं मैंने पैसे देके। <laughs> आ, म-, मेरा यही है कि आप लोग को जो करना ही कीजिए, मैं मेरे तरफ से मेरे वकील और जो मुझे लगता है कि मैं बेस्ट कर सकता हूँ करूँगा, और इसमें चाहे मुझे कुछ भी हो जाए मैं परवाह नहीं करूँगा। Thank you. Okay, हाँ, thank you, thank you, thank you. किसको पूछना है कुछ? ओके ना, thank you, thank you very much.